तो आइए आज देखते हैं Energy Efficient Transformer के बारे में। तो Energy Efficient Transformer नॉर्मली क्या है, पुराने ज़माने के जो transformer थे उसमें सिलिकॉन और आयरन का कोर यूज़ किया जाता था, तो उसमें लॉसेस कई सारे होते थे, ठीक है, और वो एनर्जी वो एफिशिएंट भी नहीं थे इतने ज़्यादा, लॉसेस काफ़ी ज़्यादा करते थे। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करें तो हमारे जो ग्रिड डिस्ट्रीब्यूशन है, पावर ग्रिड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में कुल ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन हानियों का लगभग 40 से 50% जो है हानियाँ जो है विद्युत transformer के द्वारा ही होती रहती होती थी। तो ये एक पॉइंट मैंने यहाँ पर नोट किया हुआ है। In power distribution grid system 40 to 50% of total loss is due to transformers. अब transformer में थोड़ा सा एक बार रिव्यू कर लेते हैं कि किस टाइप के लॉसेस होते हैं। तो losses in the transformer ये मैंने समराइज़ किए हुए हैं। इसको दो कैटेगरी में पहले बांट सकते हैं, कॉपर लॉसेस और आयरन लॉसेस। आयरन लॉसेस जो हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं, depends on the type of core. जो हम कोर का you type use करें उस पर डिपेंड करते हैं। जबकि कॉपर लॉसेस जो हैं वो I square losses, R losses होते हैं। ये जो हम transformer में वाइंडिंग यूज़ करते हैं उस वाइंडिंग का रेजिस्टेंस और वाइंडिंग में प्रवाहित होने वाली धारा पर डिपेंड करता है। इधर अगर आप आयरन लॉसेस की कैटेगरी की बात करें तो दो टाइप में इसको बांट सकते हैं, हिस्टेरिसिस लॉस और eddy current losses. Hysteresis loss क्या होते हैं और एडी करंट लॉसेस क्या होते हैं? देखिए, जब हम ट्रांस जब हम किसी आयरन कोर को या आयरन को मैग्नेटाइज करते हैं तो उसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ जाती हैं और, और उस आयरन पटल के या आयरन के टुकड़े के जो अणु हैं वो एक दिशा में मैग्नेटाइज हो जाते हैं। अब मान लीजिए आपने वो मैग्नेट जो आपने जिस रीजन से जिस भी तरीके से आपने मैग्नेटाइज किया था उस आयरन कोर को, और वो आपने मैग्नेटिक फील्ड हटा दिया, ठीक है, और उसके बाद फिर उसको विपरीत दिशा में लगा दिया, यानी कि अब आप उसको डीमैग्नेटाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर क्या होगा, जितने जो अणु पहले अणु पहले एक दिशा में चुंबकित हो गए थे अब वो दूसरी दिशा में चुंबकित होने लगेंगे। अब इसमें होता क्या है कि वो पूरी तरीके से जब हम एक अब हम मैग्नेटाइज कर रहे हैं फिर डीमैग्नेटाइज कर रहे हैं, इस प्रोसेस में क्या होता है, कुछ एनर्जी लॉस हो जाता है, हमें सारी एनर्जी रिट्रीव नहीं होती है। अगर हमें डीमैग्नेटाइज करना है तो हमें ज़्यादा जितना हमने अप्लाई किया था, गेन किया था मैग्नेटिक फील्ड लगाने के टाइम में, उससे कहीं ज़्यादा हमें रिवर्स में लगाना पड़ता है ताकि वो डीमैग्नेटाइज हो जाए। तो ये जो एनर्जी हमारा लॉस हो गया है ये हमारा हिस्टेरिसिस लॉस की कैटेगरी में आता है। तो आपने ग्राफ भी देख रखा होगा हिस्टेरिसिस लॉस का। अगर मैं आपको छोटा सा यहाँ पर रिमाइंड करवाऊँ कि आप बी एच कुछ आपने कर्व देखा था, कुछ इस टाइप का बनाते हैं कि जब हम उसको मैग्नेटाइज करते हैं तो इस तरह क्या होता है, डीमैग्नेटाइज करते हैं तो फिर इस टाइप से आपको ये ग्राफ आपको याद होगा कि आपने इस टाइप से बनाया था। तो ये हिस्टेरिसिस लॉस की कैटेगरी में आता है।
ठीक है, ये क्या करता है, जब आपका एनर्जी लॉस हुआ तो उसमें होगा क्या, कुछ हीटअप ज़रूर हो जाएगा, तो कोर हीटअप हो जाएगा, इसका मतलब आ, कुछ ना कुछ हमारा losses, transformer के लॉसेस बढ़ जाएँगे। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि हिस्टेरिसिस लॉस किस पर डिपेंड करता है, एक तो चुंबकीय पदार्थ किस टाइप का है, आ, चुन और आ, उस पर फ्लक्स घनत्व कितना है, सप्लाई वोल्टेज की फ्रीक्वेंसी क्या है, और पदार्थ का जो है वॉल्यूम कितना है। तो इस पर ये हिस्टेरिसिस लॉस डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एडी करंट लॉसेस, है ना। एडी करंट लॉसेस क्या होता है, जैसे हमारे पास कोई कोर है, वो पटल है आयरन का, तो उसमें जो ये पटल है इसमें क्या होता है, जब आप छोटे छोटे भंवर धाराएँ इस टाइप से बन जाती हैं। मान लीजिए कि आपने कुछ इस टाइप का कोर यूज़ किया है, आ, कुछ ऐसा, ठीक है, इस टाइप से आपने कोर यूज़ किया है, तो इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं और जैसे जैसे कि चूँकि उसमें चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स होता है तो वो बार बार रिवर्स होती है डायरेक्शन, तो इलेक्ट्रॉन मूव करना शुरू करता है इधर को, लेकिन वो चेंजिंग के कारण ये रोटेट कर जाता है। तो यहाँ पर इस तरीके से मोशन इलेक्ट्रॉन को कुछ इस टाइप से होने लग जाता है इस कोर के अंदर। तो कोर के अंदर जब इलेक्ट्रॉन ये इस टाइप से रोटेट करने लग जाए तो यहाँ छोटी छोटी, भाई मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, movement of electrons current current generate करता है, rate of flow of charge is called current. तो ये छोटे छोटे करंट्स बन जाते हैं, इन्हीं कोई भंवर धाराएँ बोलते हैं। तो इन भंवर धाराओं की वजह से भी कोर लॉसेस, transformer लॉसेस बढ़ जाते हैं। तो आपने देखा कि लॉसेस जो है कॉपर लॉस या आयरन लॉस दो टाइप के होते हैं, और आयरन लॉसेस दो टाइप के फिर अगेन क्लासीफाई कर सकते हैं, हिस्टेरिसिस लॉस और एडी करंट लॉसेस। तो ये मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है और ये आपको बता रखा है। अब आइए की बात करते हैं Energy Efficient Transformer की। नॉर्मली क्या होता था, पहले ड्राई टाइप transformer यूज़ करते थे। ड्राई टाइप transformer में आ, क्या ड्रॉबैक था कि उनका जो कोर होता है वो कोर उसमें लॉसेस, कोर में वाइब्रेशंस होते थे और वो कोर हीटअप हो जाता था। तो ये दोनों ही कारण से ड्राई टाइप transformer लॉसेस ज़्यादा होते थे। तो इसके लिए फिर Energy Efficient Transformer यूज़ किया गया। तो इसमें क्या किया गया, कोर को है, कोर की वैरायटी, कोर का मटेरियल चेंज किया गया। तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आजकल जो यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या है, मेटेलिक ग्लास अलॉय यूज़ किया गया और उससे हमने बनाया amorphous transformer. तो मैंने ये देखिए ड्राई टाइप transformer का पहले रूट कॉज बताया आपको। Root cause of loss is due to noise, vibrations और हीट इन the core. ये जो है लॉसेस कहाँ होते हैं, ये कोर में ये लॉसेस होते हैं।
Transformer के। तो इसको अगर हमने फिर रिप्लेस करने की कोशिश करें, amorphous amorphous transformer का डिज़ाइन किया गया। एमॉर्फस में मटेरियल क्या होता है, मेटेलिक ग्लास एलॉय यूज़ करते हैं एमॉर्फस मटेरियल के लिए, और वो कोर के रूप में फिर यूज़ किया जाता है। तो इससे एनर्जी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा गेन हुई और लॉसेस जो हमारे सेवेंटी परसेंट तक एनर्जी लॉसेस कन्वेंशनल transformer की तुलना में रिड्यूस हो गए। तो इस प्रकार से एनर्जी एफिशिएंट transformer हमारे जो ट्रेडिशनल ट्रांसफार्मर्स हैं उनसे पॉइंट बताना चाहूँगा। पावर transformer और डिस्ट्रीब्यूशन transformer दोनों की क्या क्या रेंज में यूज़ करते हैं हम लोग। ट्रांसमिशन नेटवर्क में स्टेप अप और स्टेप डाउन के लिए पावर transformer यूज़ करते हैं और इनका जो वोल्टेज लेवल है वो 400 के वी ए, दो सौ के वी ए, एक सौ दस के वी ए, छियासठ के वी ए और तैंतीस के वी या बाईस किलो वाट के अराउंड रहता है। जबकि डिस्ट्रीब्यूशन transformer जो हम transformer यूज़ करते हैं ये लोअर वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन के नेटवर्क में यूज़ किया जाता है, यानी कि एंड यूज़र कनेक्टिविटी के लिए। तो eleven K V A, six point six kilo K V, तैंतीस और थ्री पॉइंट थ्री के वी, चार सौ चालीस वोल्ट और दो सौ तीस वोल्ट इस रेंज में transformer यूज़ किए जाते हैं। Thank you.